मुझे नमस्कार दोस्तों माकिरसवसे.com में आप सब का स्वागत है दोस्तों आज हम एक मिठाई के रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही न्यूट्रिशल्स है बहुत ही टेस्टी है कई बार ऐसा होता है कि बच्चे या बड़े कोई भी नट्स खाना पसंद नहीं करते या फिर मौका नहीं रहता तो अगर आप इसे सूजी में मिला कर नट्स को फ्राइ करके सूजी में मिला कर उसके लड़ू बना लें तो नट्स देना खुद के लिए खाना बच्चों को देना बहुत ही फायदेमंद होगा और आसान भी होगा चले देखते हैं इसके इंग्रेडियम्स दोस्तों सबसे पहले सूजी के लड़ू है तो सूज चीनी घी ग्रेटेड नारियल है सूखा नारियल और मिले जूले नट्स हैं चौथाई कप के करीब काजू बादाम अख्रोट और किश्मिस और यह कुछ काजू को हम आधा कर लिए हैं उपर से चितकाने के लिए ताकि लड़ू हुमारे थोड़े सुंदर हैं चुटकी भर हम इलाइची पावडर का यूज़ करेंगे दोस्तों क्वांटिटी का यह है कि जितनी क्वांटिटी में हम सूजी यूज़ करेंगे उसकी चौथाई क्वांटिटी घी की लेंगे और थ्री फॉर्थ कप थ्री फॉर्थ क्वांटिटी चीनी की लेंगे और वन फिप्त उस तो चलिए आज हम बनाते हैं सूजी के लड्डू तो सूजी के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम तेसी घी में सूजी भून लेंगे ब्राउन नहीं करना है धीमी आज पर बिल्कुल ऐसा भूनना है ताकि यह सफेध ही रहे 7-8 मिनट के करेब हम इसे भूनेंगे जब तक हमारी सूजी भून रही है इसे दूसरी तरफ रख लेते हैं और हम नट्स को फ्राई कर लेते हैं हलका सा थोड़ा सा घी डालेंगे नट्स को फ्राई करने के लिए जबाने नट्स है वो डालें दो मिनट भूनने के बाद लास्ट में हम नारियर डालेंगे सूजी में हम चुटकी भर यह इलाइची पाउडर भी मिक्स कर देते हैं नारियल भी डाल देते हैं बीच बीच में हम अपनी सूजी भी देखते रहेंगे ताकि ब्राउन न होने लगे नीचे से लगे नहीं नारियल और बाकी काजू बादाम अगर फ्राई हो गया है तो इसकी गैस हम बंद कर देते हैं तो सूजी हमारी भून गई है और अब हम ग्यास बंद कर देंगे और इसमें मिला देते हैं थोड़ी सी ठंडी हो जाए कुछ सेकेंड हम इसको चलाएंगे हलका ठंडा हो जाएगा फिर हम इसमें चीनी डाल देंगे जादा गर्म सूजी में डाल देंगे तो यह चीनी जो है वो मेल्ट होने लगे तो पहले इसे हलका सा ठंडा कर लें फिर चीनी डाल के मिलाएंगे और अब हमें क्या करने इसे इस मिक्सिंग जार में रखकर इसका हम एक दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे इसे जब अभी गर्म हो तभी आप इसे पीस लें हलका गर्म हो तभी पीसेंगे यह हमारा त्यार हो गया इसे हमें एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसमें यह जो नट्स हमने भून कर रखा हुआ है उसे मिला देंगे मिक्स करिए अभी काफी गर्म है अब इसको साइट से लेकर और लड्डू बनाना शुरू करते हैं हलका हलका जब गर्म रहेगा तभी हम इसे लड्डू बनाएंगे इसको टाइटली प्रेस करके फिर बनाना है तो ये लास्ट लड्डू भी हमारा बनकर त्यार हो गया ये दोस्तों त्यार हो गए हमारे सूजी के लड्डू इसे बनाना बांधना थोड़ा सा मुश्किल है थोड़ा टाइम टेकिंग है थोड़ा दबा कर हंतेलियों के बीच में रखकर थोड़ा दबा कर थोड़ी देर तक बांदना पड़ता है तब जाके यह शेप ले पाते हैं तो थोड़ा टाइम लगता है अगर आपको थोड़ी जाधा मुश्किल हो रही हो तो आप इसमें जब चीनी मिलाकर पीस कर और बा अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक करें और शेयर करें अपने सभी जानने वाले रिष्टेदार फ्रेंड्स सभी के साथ दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए माकेरसोईसे.com तो